नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे साल 2023 में करवा चौथ का व्रत कब है। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। आइए जानें पूजा का शुभ मुहूर्त और चांद निकलने का समय। सुहागिनें पूरे साल करवा चौथ का इंतजार करती हैं। इस दिन वो पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला उपवास रखती हैं। इस साल कब रखा जाएगा करवा चौथ का व्रत और किस शुभ मुहूर्त में करें पूजा, जाने यहाँ। हिंदू धर्म में करवा चौथ सुहागिनों के लिए किसी होली या दिवाली के त्योहार से कम नहीं होता है। देश में ज्यादातर जगहों पर करवा चौथ बहुत ही धूमधाम से मनाई जाती है। इस दिन सुहागिनें अपने पति की लंबी उम्र के लिए पूरे दिन उपवास रखती हैं। खाने का एक निवाला तो दूर वे पानी का घूंट तक नहीं पीती हैं। शादीशुदा महिलाएं निर्जला व्रत रखकर अपने सुहाग की लंबी उम्र का वरदान भगवान से मांगती हैं। इस दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार कर करवा चौथ का व्रत करती हैं और कथा सुनती हैं। रात को चंद्रमा को अर्घ्य देने के बाद ही अपना व्रत खोलती हैं। इस साल कब रखा जाएगा करवा चौथ का व्रत और किस शुभ मुहूर्त में करें पूजा, जाने। यहाँ हिंदू पंचांग के मुताबिक करवा चौथ का व्रत हर साल कार्तिक महीने में रखा जाता है। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को सुहागिनें करवा चौथ का व्रत रखती हैं। इस साल करवा चौथ 1 नवंबर 2023 को मनाई जाएगी। इस दिन सभी सुहागिनें सुख और अखंड सौभाग्य के लिए व्रत रखेंगी और करवा चौथ की कथा सुनेंगी और रात को चंद्रमा की पूजा कर उसे अर्घ्य देने के बाद ही व्रत खोलेंगी। करवा चौथ की पूजा का शुभ मुहूर्त। इस साल करवा चौथ की चतुर्दशी तिथि 31 अक्टूबर मंगलवार को रात 9:30 पर शुरू होगी और 1 नवंबर बुधवार को रात 9:19 पर खत्म होगी। करवा चौथ का व्रत 1 नवंबर को ही रखा जाएगा। वहीं पूजा का शुभ मुहूर्त 1 नवंबर को शाम पाँच बजकर चवालीस मिनट से शुरू होकर रात सात बजकर दो मिनट तक है। इस शुभ मुहूर्त में पूजा की जा सकती है और कथा सुनी जा सकती है। करवा चौथ पर चांद निकलने का समय रात को आठ बजकर छब्बीस मिनट है। करवा चौथ पर कैसे करें पूजा? करवा चौथ का व्रत रखने के लिए सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सबसे पहले करवा माता को नमन करें और फिर सरगी ग्रहण करें। सरगी में हल्का फुल्का भोजन किया जा सकता है। सूर्य उगने के बाद व्रत शुरू किया जाएगा। इस दौरान स्नान आदि करके सूर्य देव को अर्घ्य दें और पति की लंबी उम्र की कामना करें। व्रत में पूरे दिन कुछ भी खाना और पीना नहीं चाहिए। सुहागिनों को इस दिन लाल रंग के कपड़े पहनने चाहिए और सोलह श्रृंगार करके करवा चौथ की कथा सुननी चाहिए। पूजा के बाद सास के पैर छूकर उनसे आशीर्वाद लेना चाहिए और बायना निकालना चाहिए। बायने में मीठी और नमकीन मठरी के साथ पैसे रखे जा सकते हैं। वहीं सास को भी इस दिन बहू को शगुन देना चाहिए। पूरे दिन निर्जला व्रत रखने के बाद चंद्रमा निकलने।
के बाद उसे अर्घ्य देकर परिवार के रीति रिवाज के मुताबिक पूजा संपन्न करनी चाहिए। छलनी में पति का मुंह देकर चंद्रमा की पूजा की जा सकती है। उसके बाद पति के हाथों से जल पीकर व्रत खोलना चाहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।